डाइबेटेस आज़कल के दोर में जीवर कितना कॉमन हो गया है आज़कल आपको और घर में एक डाइबेटेक पेशेंट मिल जाएगा क्यों बर रही है ये प्रोब्लम में किनी जादा देखा जाए लास्ट कुछ दस परा साल से ये प्रोब्लम बहुत जादा हो रही है इसका रीजन क्या है आईए आज हम इसके रीजन और इसके ट्रीटमेंट के बारे में डिसकस करते हैं येलो एवरेवन, मैसर्फ नीरश गर्वास्तिक लेअ घंस पेल सन्स में और बेज बेगति हैं डाइबिटेस आती वहां से है डाइबिटेस हमारे घर की ईस्ट और साउथ हेस्ट से अती है येस्ट और साउथ हेस्ट और साउथ हेस्ट की बिच का आ एरिया होता है जब हमारे इस्वा साउथ हिस्ट में kitchen आ जाती है जब वहां पर fire आ जाती है तब उस घर में diabetes की problem आती है इसका reason क्या है जब वहां पर हमारे खाना बनता है तो वहां की energy उस खाने में glucose level काफी high कर देती है जब वही खाना हम खाते हैं तो वो गुलकोस लेवल हमारी बोडी के अंदर भी काफी हाई हो जाता है तो जिसकी वज़े से हमें डाइबिटेस होता है लास्ट को 16-15 साल से प्रोब्लम्स जादा क्यों हो रही है अगर आप विश्वाश करो जब से लोगों ने वास्तों का मानना शुरू किया है तब से ये प्रोब्लम्स जादा हो रही है क्योंकि लोगों को एक बात समझ में आ रही है कि हमारे घर के नौर्थ हिस्ट में मंदिर और साउथ हिस्ट में किचन होना चाहिए क्योंकि वो अपने घर को अच्छी तरह से properly degree लेके grit नहीं करते वो intuitively अपने घर के south east में kitchen बनाते हैं और जब वो kitchen बनाते हैं उनका जो burner है उनका जो चुला है वो east और south east में आ जाता है जिसकी वज़ा से ये problem day by day बहुत तेजी से बढ़ती जा रही है अगर आपके घर के east और south east में kitchen है और वहां पे आपको burner भी है और आपको diabetes की problem है तो आप वहां पे एक green ब्रोदा stone लगा सकते हैं और अगर आपके वहां पे kitchen नहीं है और आपको diabetes भी है आप चेक कर सकते हो कि आपके वहां पे red चपिंग कलर के cuttons होंगे wallpaper होगा जा sofa set होगा कुछ भी हो सकता है तो आप वहां पे एक zero watt का cream कलर का बलग जो 24 और 7 चलता रहना चाहिए वो लगा सकते हो इससे आपकी जो diabetes है वो काफी जल्दी cure होने लगते है एक बार उच ज्याद रखे कि अगर आपके घर में east south east में kitchen है तो आपको 100% diabetes की problem आईगी बट अगर आपको diabetes already है तो जह जुरूरी नहीं है कि आपके घर के east south east में आपको kitchen मिलेगी क्योंकि जो diabetes है वो hereditary भी होती है जब हमारे घर में पहले सी किसी को diabetes होती है जब वहां से diabetes आती है तो उसका reason east south east की kitchen जब वहां का कोई fire element नहीं होता है अपने east south east को balance जुरूर करके रखें next time फिर मिलते हैं till then stay tuned thank you